जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Study Blaster पर और मेरा नाम है दिनेश आर्य। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों की तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी। जैसा कि आपको पता है कि RPF constable और एसआई की वैकेंसी यहाँ पर जल्द ही आने वाली है और इस वैकेंसी के लिए देखिए सबसे पहली बात तो यह है कि आपको प्रीवियस ईयर पेपर जो है उनको सॉल्व करना है, उनको देखना है कि प्रीवियस ईयर में किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए हैं, कौन से क्वेश्चन है कि जो कि ज़्यादा पूछे जा रहे हैं। तो इसीलिए इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं RPF constable और एसआई के कंप्लीट 2018 में जो पेपर पूछे गए थे ओरिजिनल प्रीवियस ईयर पेपर का पूरा का पूरा सेट। इसलिए वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर आप RPF constable और एसआई की तैयारी कर रहे हैं तो। अब यहाँ देखिए, सबसे पहले देखिए वीडियो पर आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि अगर आप इसका जो वीडियो हम बना रहे हैं इस पूरे के पूरे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का PDF लेना चाहते हैं तो ये PDF भी आप परचेस कर सकते हैं। इसका लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। डिस्क्रिप्शन पर लिंक पर जाइएगा और लिंक पर जाते ही आप हमारे वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे। वहां से आप इसे जो परचेज़ है फ़ोनपे, यूपीआई, पेटीएम, किसी भी थ्रू आप पेटीएम करेंगे, यानी कि पेटीएम या कोई भी यूपीआई पेमेंट आप करेंगे, उस अकॉर्डिंग आप अपना पेमेंट करके इस PDF को डायरेक्ट भी ले सकते हैं। और बहुत ही नाममात्र की मूल्य हमने इसके लिए रखी है, तो इसीलिए अगर आप इसका डायरेक्ट PDF लेना चाहते हैं तो PDF भी ले सकते हैं। और अभी पूरा वीडियो हम आपको इसका प्रोवाइड भी कर रहे हैं, आप चाहें तो यहाँ से भी इसको पूरा देख सकते हैं। और दूसरी बात, अगर आप रेलवे का कंप्लीट कोर्स लेना चाहते हैं जिसमें कि रेलवे का कोई भी एग्ज़ाम अगर आप दें, चाहे आप आरपीएफ का कांस्टेबल दें, चाहे एसआई दें, या फिर आप रेलवे का ग्रुप डी दें, या फिर आप यहाँ पर एनटीपीसी दीजिएगा, यहाँ पर ALP technician दीजिएगा, कोई सा भी एग्ज़ाम दीजिएगा, तो उसके लिए हमारा एक कंप्लीट कोर्स बना हुआ है जो कि मात्र नाइन्टी नाइन रुपीज़ है में मिल रहा है। उसका भी नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दे रखा है, उसके अंदर आपको सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे। तो इसीलिए आप चाहें तो आप इसे अलग से परचेस कर सकते हैं, चाहें तो आप उस कोर्स को भी परचेस कर सकते हैं, जैसा आपको सूटेबल हो वैसा आप कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप ALP technician की तैयारी कर रहे हैं तो ALP technician के लिए भी हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, उस पर जाकर आपको ALP technician के 2018 में जो क्वेश्चन पूछे गए थे वो सारे क्वेश्चन विद सॉल्यूशन आपको मिल जाएंगे, तो वो भी आप नीचे डिस्क्रिप्शन से परचेस कर सकते हैं। चलिए चलते हैं यहाँ पर। देखिए सबसे पहले हम चलते हैं यहाँ आरपीएफ सब इंस्पेक्टर के उन्नीस बारह दो हज़ार अट्ठारह के शिफ्ट नंबर वन के पेपर पर। तो पहला क्वेश्चन पूछा गया कि गैलियम तत्व का परमाणु क्रमांक कितना है, तो ये क्रमांक है हमारा इकतीस। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि बारहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे, तो उस टाइम पर श्री सी रंगराजन थे। अनिश्चितता का सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था, तो वर्नर हाइजनबर्ग चर्ची के द्वारा ये आपका प्रतिपादित किया गया था। एडम गिलक्रिस्ट का उपनाम क्या है, तो चर्ची है। अगला यहाँ पर भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची किससे संबंधित है, तो आधिकारिक भारतीय भाषाओं से ये संबंधित है। क्या कोई व्यक्ति दोनों सदनों का सदस्य बन सकता है, तो बिल्कुल नहीं, दोनों सदनों का सदस्य नहीं बन सकता है। भारतीय सशस्त्र बलों का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है, तो भारत के राष्ट्रपति होते हैं। नील विद्रोह किस राज्य में हुआ था, तो ये हुआ था पश्चिम बंगाल में। सूर्य और मंगल ग्रह के बीच की दूरी कितनी है, तो दो सौ सत्ताईस पॉइंट नौ मिलियन किलोमीटर इसकी दूरी है। भारत का राष्ट्रपति अपना इस्तीफा किसको संबोधित करते हुए देता है? तो उपराष्ट्रपति को। अगला क्वेश्चन यहाँ पूछा गया कि इथियोपिया की राजधानी क्या है? तो एडिस अबाबा। ये काफ़ी बार हर एग्जाम में कई बार रिपीट हुआ है रेलवे के, तो इसीलिए इस क्वेश्चन को स्टार मार्क कर लीजिएगा कि इथियोपिया की राजधानी क्या है, तो एडिस अबाबा। टेम्स नदी किस देश में बहती है? तो टेम्स नदी जो है वो इंग्लैंड में बहती है। अगला है पुस्तक a century is not enough किसने लिखी है? तो ये लिखी है हमारे सौरव गांगुली जी ने। अगला है यहाँ पर पश्च पीयूष ग्रंथि यानी कि पोस्टीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड जो है वो क्या स्रावित करती है? तो वो ऑक्सीटोसिन जो है स्रावित करती है। अगला है शब्द बैक रो अटैक का उपयोग किस खेल में होता है? तो ये वॉलीबॉल में होता है। 19वीं शताब्दी में खोंड जनजाति के लोग कहाँ के जंगलों में निवास करते थे? तो ये करते थे ओडिशा के जंगलों में निवास। अगला यहाँ पर पूछा गया कि लोकसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है, लेकिन इससे पहले भी ख़त्म किया जा सकता है, तो राष्ट्रपति के द्वारा जो है इसे पहले भी ख़त्म किया जा सकता है। यानी कि लोकसभा के सदस्यों का कार्यकाल वैसे तो पाँच वर्ष का होता है, लेकिन इसे इससे पहले भी ख़त्म किया जा सकता है और वो उसकी शक्ति राष्ट्रपति के पास होती है। बोधिसत्व शब्द किस धर्म से संबंधित है? तो यह है बौद्ध धर्म से संबंधित। टोंगा की खाई यानी कि ट्रेंच जो है वो किस महासागर में स्थित है? तो ये प्रशांत महासागर में स्थित है। एसिटिक एसिड यानी कि C S three C O H का आयनीकरण जो है, आयनिक कारक जो होता है वो नियतांक कितना है? तो ये है one point seven four into ten की पावर माइनस फाइव। अगला है यहाँ पर ककरापार नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र किस राज्य में स्थित है? तो ये है गुजरात में। नेक्स्ट यहाँ पर संवेग ज्ञात करने का सूत्र क्या है? तो द्रव्यमान इंटू वेग। नेक्स्ट पूछा गया आरटीजीएस का पूर्ण रूप आपसे पूछ लिया गया। देखिए रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट, ये आपका बैंकिंग में काम आता है, बैंक में आप में जो मनी ट्रांसफर है उसके लिए ये यूज़ में आता है। अगला है यहाँ पर पुस्तक archaeology of ancient Indian cities किसने लिखी है? तो ये दिलीप कुमार चक्रवर्ती जी ने लिखी है। और खजुराहो में पाया गया प्रसिद्ध लक्ष्मण मंदिर किसके द्वारा बनाया गया था? तो चंदेलों के द्वारा बनाया गया था। खेड़ा सत्याग्रह कहाँ पर हुआ था? तो ये हुआ था गुजरात में। नेक्स्ट है यहाँ पर असम की राजधानी क्या है? तो दिसपुर है। वन्य जीव संरक्षण, भारतीय वन्य जीव संरक्षण अधिनियम कब लागू हुआ था? तो ये हुआ था 1972 में, 1972 में। कैलोटाइप सोसाइटी फोटोग्राफिक क्लब की स्थापना कब की गई थी? तो अठारह सौ सैंतालीस एडी के अंदर। भारतीय संसद का कौन सा सदन अधिक शक्तिशाली है? तो ये है लोकसभा। भारतीय निर्यात ऋण गारंटी निगम जो है ईसीजीसी का मुख्यालय कहाँ पर है? तो ये मुंबई में है। और मुख्यालयों से संबंधित क्वेश्चन हर बार रेलवे पूछता ही पूछता है, तो इसलिए इन पर आप विशेष ध्यान दीजिएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर भारत के सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो 1950 में हुई थी। नेक्स्ट आपसे पूछा गया कि नदियों द्वारा निर्मित द्रोणियाँ, ड्रेन एरिया जो होता है वो क्या कहलाता है? तो वो कहलाता है बेसिन। भूतल और समुद्र के बीच की सीमा रेखा क्या कहलाती है? समुद्र तट। ड्यूस शब्द का प्रयोग किस खेल में होता है? तो ये टेनिस में किया जाता है। जवाहरलाल नेहरू की मृत्यु के तुरंत बाद भारत का कार्यकारी प्रधानमंत्री किसे बनाया गया था? तो श्री गुलजारी लाल नंदा जी को बनाया गया था। इस क्वेश्चन को स्टार मार्क करके रख लीजिएगा, काफ़ी बार रेलवे के अलग अलग एग्जाम्स में पूछा गया है। योग सूत्र किसके द्वारा लिखा गया? तो ये पतंजलि के द्वारा लिखा गया। कोलंबिया की मुद्रा का नाम क्या है? तो कोलंबियन पैसा।
एसआई पद्धति में गुणज टेन की पावर माइनस एटीन किसका उपसर्ग है? तो ये अट्टो का उपसर्ग है। अगला है यहाँ पर देखिएगा पेपर नंबर हमारा शिफ्ट नंबर तीन का आरपीएफ सब इंस्पेक्टर का उन्नीस बारह दो हज़ार अट्ठारह का। तो इसमें देखिए खड़ी और चट्टानी दीवारों से घिरी गहरी घाटी क्या कहलाती है? तो ये गहरी घाटी जो है वो तंग नदी घाटी कहलाती है। फॉर्मिक एसिड यानी कि फॉर्मिक अम्ल जो है एच सी ओ एच इसका आपका रासायनिक नाम होता है। इसका आयनिकरण जो नियतांक है वो कितना होता है? तो one point eight into ten की पावर माइनस फोर होता है। भारत के राष्ट्रपति को पद की शपथ कौन दिलाता है? तो भारत के मुख्य न्यायाधीश दिलाते हैं। और हैट्रिक शब्द किस खेल में होता है? तो ये क्रिकेट में होता है। मेलोनिक अम्ल का आई यू पी ए सी नाम क्या है? तो ये है प्रोपेनिडोइक एसिड। अगला है 1956 से राज्य पुनर्गठन अधिनियम के द्वारा देश में राज्यों की संख्या 27 से घटाकर कितनी कर दी गई थी? तो 14 कर दी गई थी। नेक्स्ट है थायराइड ग्रंथि, यानी कि थायराइड ग्लैंड जो है वो क्या स्रावित करती है? तो ये कैल्सिटोनिन स्रावित करती है। अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ में घोषित किया गया पहला राष्ट्रीय आपातकाल कब तक रहा? तो ये 1968 तक रहा। कलरी या पट्टू जो है ये केरल की मार्शल आर्ट और युद्ध कला है, ये ध्यान रखिएगा। ये काफ़ी क्वेश्चन इस बार एनटीपीसी में भी पूछा गया था। अगला क्वेश्चन यहाँ पूछा गया कि सूक्ष्म जैविकी के जनक कौन है? तो एंटोनी वॉल ल्यूवेनहॉक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर कुडनकुलम परमाणु परियोजना जो है, परमाणु ऊर्जा संयंत्र जो है वो किस राज्य में स्थित है? तो ये है तमिलनाडु में। कंबोडिया की राजधानी तो नेमपोन है यहाँ पर कंबोडिया की राजधानी है। पृष्ठ तनाव ज्ञात करने का सूत्र बल बटे लंबाई है। और सिक्किम की राजधानी यहाँ गंगटोक है, अच्छे से ध्यान रखिएगा, सारी राजधानियों से एक क्वेश्चन ज़रूर हर बार पूछा जाता है। भारतीय इस्पात प्राधिकरण लिमिटेड सेल जो है यहाँ पर आपका steel authority of India limited का मुख्यालय कहाँ है? तो ये है न्यू दिल्ली में। अगला है यहाँ पर भूतल के नीचे का जल स्तर क्या कहलाता है? तो वाटर टेबल कहलाता है। किस भारतीय राज्य का अपना अलग संविधान है? तो जम्मू और कश्मीर का। मिसिसिपी नदी किस देश में बहती है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका में। रावण द्वारा कैलाश पर्वत को हिलाते हुए विचित्र प्रतिमा कहाँ पाई गई है? तो एलिफेंटा की गुफाओं में पाई गई है। एस अगेंस्ट ऑड्स पुस्तक किसने लिखी है? तो सानिया मिर्जा ने। भारत का प्रथम नागरिक कौन होता है? तो भारत के राष्ट्रपति प्रथम नागरिक ही भारत के कहलाते हैं। पागलपंथी सत्याग्रह कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था बंगाल में। और भारत का संविधान कब से लागू हुआ? तो 26 जनवरी 1950 से। पुणे सार्वजनिक सभा की स्थापना किस स्थान पर हुई? तो पुणे में। और एल्यूमिनियम तत्व का परमाणु क्रमांक काफ़ी बार आया है क्वेश्चन, तो 13 यहाँ पर होता है। सोंगराम संगमा विद्रोह कहाँ हुआ था? तो यह असम में हुआ था। और दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर में संपन्न हुए कांग्रेस के राष्ट्रीय अधिवेशन में कौन सा प्रस्ताव पारित हुआ? तो ये पारित हुआ था पूर्ण स्वराज्य का प्रस्ताव। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं अपने कि लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव पहली बार किस वर्ष लाया गया? तो 1963 में ये पहली बार अविश्वास प्रस्ताव लाया गया। किसने दो लगातार कार्यकालों में राष्ट्रपति के रूप में अपनी सेवाएं दी हैं? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी ने। शब्द फ्री स्टाइल का उपयोग किस खेल में होता है? तो ये होता है कुश्ती में। हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम कब पारित किया गया था? तो अठारह सौ छप्पन एडी में। अनिल कुंबले का उपनाम क्या है? तो जंबो। ध्यान रखिएगा जावा की खाई जो है, ट्रेंच जो है वो किस महासागर में स्थित है? तो ये है हिंद महासागर में।
वस्तुओं के वैश्विक संकेत पंजीकरण और संरक्षण अधिनियम कब लागू हुए? तो 1999 में। एसएलआर का पूर्ण रूप क्या है? तो स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो है। आपको मैंने पूरा का पूरा एसएलआर समझाया हुआ है और उस वीडियो को आप हमारी जीके की पाठशाला वाला जो प्लेलिस्ट है उसके अंदर देख सकते हैं, उसमें आपको पूरा बैंकिंग सिस्टम समझ में आ जाएगा। भारतीय संविधान क्या प्रदान करता है? तो एकल नागरिकता को प्रदान करता है। हाथी गुम्फा शिलालेख किसके द्वारा उत्कीर्ण कराया गया? तो खारवेल के द्वारा। एसआई पद्धति में गुणज टेन की पावर माइनस फिफ्टीन का उपसर्ग क्या है? तो फेम, फेमटो होता है ये। और ईरान की मुद्रा का नाम ईरानी रियाल होता है। नेक्स्ट यहाँ पर सूर्य और शुक्र ग्रह के बीच की दूरी कितनी है? तो 108.2 मिलियन किलोमीटर की है। बृहद संहिता पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो वराह मिहिर के द्वारा लिखी गई है। विदेशी विनिमय बाजार में वह स्थिति क्या कहलाती है जब घरेलू मुद्रा का मूल्य विदेशी मुद्रा की तुलना में गिरने लगता है? तो अवमूल्यन कहलाता है ये। और हुतोम प्यांचार नक्शा पुस्तक किसने लिखी है? तो ये काली प्रसन्न सिंह ने लिखी है। और न्यूट्रॉन की खोज किसके द्वारा की गई थी? तो जेम्स चैडविक के द्वारा न्यूट्रॉन की खोज की गई थी। अब जो अगला हमारा पेपर है वो है यहाँ पर चौबीस बारह दो हज़ार अट्ठारह का और आरपीएफ सब इंस्पेक्टर का ही पेपर है और शिफ्ट वन का पेपर है। किसान सभा आंदोलन किस राज्य में प्रारंभ हुआ? तो ये बिहार में प्रारंभ हुआ। नील दर्पण पुस्तक किसने लिखी? तो दीन बंधु मित्र ने लिखी। और अधिवृक्क ग्रंथि यानी कि एड्रेनल ग्लैंड जो होती है वो क्या स्रावित करती है? तो ये कॉर्टिसोल स्रावित करती है। भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? तो यहाँ पर भारत के कहने की बात है यहाँ पर स्वतंत्र भारत के, तो लॉर्ड माउंटबेटन जो है वो भारत के स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल बने थे। भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक में क्या लिखा हुआ है? तो इंडिया अर्थात भारत राज्यों का संघ यानी कि यूनियन होगा। उत्तर प्रदेश का उच्च न्यायालय कहाँ पर स्थित है? तो यह है इलाहाबाद में। नेक्स्ट है यहाँ पर क्वेश्चन, पाबना किसान विद्रोह भारत के किस राज्य में हुआ? तो पाबना देखिए पैसे पाबना और पैसे पश्चिम बंगाल में ये हुआ था। सामान्य स्थितियों में मानव रक्त का पीएच मान कितना होता है? तो 7.4 होता है। एसआई पद्धति में गुणज 10 की घात 24 किसका उपसर्ग है? तो योट्टो का। नेक्स्ट है भारत के राष्ट्रपति के रूप में किसका कार्यकाल सबसे लंबा रहा? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का। अमुक्त माल्यदा पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? कृष्णदेव राय के द्वारा। शक्ति पावर ज्ञात करने का जो सूत्र है वो क्या होता है? कार्य बटे समय। फॉल्स स्टार्ट शब्द किस खेल में प्रयुक्त होता है? तो एथलेटिक्स में ये प्रयुक्त किया जाता है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, भारतीय संविधान में किस प्रकार की शासन व्यवस्था को अपनाया गया है? तो संसदीय शासन व्यवस्था को अपनाया गया है। चिकित्सा विज्ञान के जनक कौन है? तो हिप्पोक्रेटस है। और रेड फोर्ट अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो लाल किले के नाम से जाना जाता है। सूर्य और बुध ग्रह के बीच की दूरी कितनी है? तो सत्तावन पॉइंट इक्यावन नाइन्टी वन मिलियन किलोमीटर है। गटका एक मार्शल आर्ट है, यह किस राज्य से संबंधित है? तो ये गटका जो है ये आपके पंजाब राज्य से संबंधित है। इलेक्ट्रॉन की खोज किसके द्वारा की गई? तो वो की गई थी जे जे थॉम्सन के द्वारा। अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, जो कि आपसे पूछा गया है कि अल्बेनिया की राजधानी क्या है? तो अल्बेनिया की राजधानी ध्यान रखिएगा, अल्बेनिया की जो राजधानी है वो है तिराना।
और संविधान, भारतीय संविधान के अनुसार राष्ट्रपति राज्यसभा के अधिकतम कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकता है? तो अधिकतम बारह सदस्यों को जो है राष्ट्रपति मनोनीत कर सकता है। ऊपरी और निचले एपिडर्मी के बीच पाए जाने वाले उत्तक क्या कहलाते हैं? तो मेजोफिल कहलाते हैं। फिनलैंड की मुद्रा का नाम क्या है? तो यूरो। कौन सा मैप किसी स्थान के भौतिक और सांस्कृतिक लक्षणों को एक साथ दर्शाता है? तो टोपोग्राफिक मैप है। भारत का राष्ट्रपति बनने की अधिकतम आयु सीमा कितनी है? तो इसके लिए कोई आयु सीमा निर्धारित नहीं की गई है। लोकसभा के अस्थायी स्पीकर अध्यक्ष की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो भारत के राष्ट्रपति के द्वारा। भारत की पहली गैर कांग्रेसी सरकार के नेता कौन थे? तो मोरारजी देसाई थे। भारतीय अर्थशास्त्र संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो यह है हैदराबाद में। सनी डेज पुस्तक किसने लिखी है? तो सुनील गावस्कर ने लिखी है। 1991 और 92 में पहला राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार किन भारतीय खिलाड़ियों को प्राप्त हुआ? तो विश्वनाथन आनंद जी को। वोल्गा नदी किस देश में बहती है? तो ये बहती है रशिया में, यानी कि रूस में। बाघों के संरक्षण से संबंधित कार्यक्रम प्रोजेक्ट टाइगर कब शुरू हुआ? 1973 में। मरियाना की जो खाड़ी है, ट्रंच है, वो किस महासागर में स्थित है? तो ये है प्रशांत महासागर में। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग किसके अंतर्गत आता है? तो संस्कृति मंत्रालय के अंतर्गत आता है। बोरोन तत्व का परमाणु क्रमांक कितना है? तो पाँच है। शब्द हाफ नेल्सन का उपयोग किस खेल में होता है? तो कुश्ती में होता है। एपिडिक अम्ल का आई यू पी ए सी नाम क्या है? हेक्सेन डायोक अम्ल है। कैगा परमाणु ऊर्जा संयंत्र किस राज्य में स्थित है? तो यह है कर्नाटक में। नोवाक जोकोविच का उपनाम क्या है? तो नोली। अरुणाचल प्रदेश की राजधानी, मैंने जैसा कि आपको कहा था कि राजधानी से रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं काफ़ी ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो अरुणाचल प्रदेश की राजधानी ईटानगर है। तिरुपति गुड़िया डॉल्स बनी होती है, लाल चंदन की जो लकड़ियाँ होती हैं उनसे बनी होती है, रेड सैंडलवुड होता है उससे बनी होती है ये। ज़मींदार सभा की स्थापना कब की गई? तो 1838 में। नीति आयोग के संबंध में नीति का पूर्ण रूप क्या है? तो national institution for transforming India है। नदी का वह ज्वारीय मुहाना जहाँ पर ताज़ा और खारा पानी मिश्रित होता है क्या कहलाता है? तो वो कहलाता है एस्टुअरी। यदि सरकार अपने बॉन्ड्स की खरीदारी उनकी परिपक्वता अवधि से पूर्व ही शुरू कर देती है तो पूर्ण परिपक्व राशि पर इस स्थिति में अर्थव्यवस्था में संचारित मुद्रा क्या कहलाएगी? तो वो सस्ती मुद्रा कहलाएगी। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया कि उद्योग आधार मेमोरेंडम योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो व्यवसाय करने में आसानी को बढ़ावा देना। ट्रांस साइबेरियाई रेलवे सेंट पीटर्सबर्ग को किससे जोड़ता है? तो ये व्लादिवोस्तोक से जोड़ता है। महमूद बेगदा किस क्षेत्रीय साम्राज्य के प्रसिद्ध सुल्तान थे? तो गुजरात के। गतिज श्यानता की इकाई क्या है? तो पॉइज है। महाद्वीपों में कौन सा द डार्क महाद्वीप नाम से भी जाना जाता है? तो अफ्रीका। पहाड़ियों के निचली सतह और घाटियों की रेती में मिट्टी के रूप में जमा खनिज क्या कहलाते हैं? तो ये कहलाते हैं प्लेसर डिपॉजिट। नेक्स्ट है यहाँ पर ग्रीनलैंड किस महाद्वीप के अंतर्गत आता है? तो उत्तरी अमेरिका के अंतर्गत आता है। आधुनिक ओलंपिक खेल के कितने खेल कितने दिनों के लिए आयोजित किए जाते हैं? तो सोलह दिनों के लिए ये आयोजित किए जाते हैं। बीहड़ रेविनस आमतौर पर भारत के किस नदी बेसिन में पाए जाते हैं? तो ये चंबल में पाए जाते हैं। दुनिया में सबसे ज़्यादा वर्षा वाला स्थान कौन सा है? तो मौसिन राम है।
केंद्र और राज्य के संबंध के निर्धारण के लिए बनाए गए प्रथम तीन सदस्यीय आयोग की स्थापना किसने की? तो आर एस सरकारिया जी ने की। रिले शब्द किससे संबंधित है? तो रनिंग से। वर्तमान में भारतीय संविधान में कितनी भाषाएं स्वीकृत हैं? तो 22 भाषाएं यहाँ पर वर्तमान में संविधान में स्वीकृत की गई हैं। किस अनुच्छेद में वित्त आयोग को अर्थ न्यायिक निकाय के रूप में स्थापित करने का प्रावधान है? तो अनुच्छेद नंबर 280 में। प्रसिद्ध पुस्तक कामसूत्र किसने लिखी थी? तो वात्स्यायन ने लिखी थी। एक्सरे की खोज किसने की? तो एक्सरे की खोज विल्हेम कॉनराड रोएंटजेन ने की थी। एक बड़ी सजा को हल्की सजा में परिवर्तित करना क्या कहलाता है? तो लघुकरण करना कहलाता है। कार्बन के द्वारा अन्य कार्बन परमाणुओं के साथ सहसंयोजक बंधन बनाने की विशेषता क्या कहलाती है? तो ये कहलाती है श्रृंखलन। पहली अंतर्राज्यीय परिषद का गठन कब हुआ था? तो 1990 ईस्वी में। किस राज्य में लेपाक्षी मंदिर स्थित है? तो आंध्र प्रदेश में। जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया? तो लाल बहादुर शास्त्री जी ने दिया था। भारत ने किस वित्तीय वर्ष में आईएमएफ के साथ विस्तारित निधि सुविधा समझौते पर हस्ताक्षर किए? तो उन्नीस सौ इक्यासी बयासी में। एक घटना है जिसमें पेरुवियन तटीय प्रदेश से गर्म समुद्री लहरें बहती हैं, उसे क्या कहा जाता है? तो एल नीनो कहा जाता है। पृथ्वी के घूर्णन के कारण उत्पन्न आभासी बल को क्या कहा जाता है? कोरियोलिस बल कहा जाता है। एंटीबायोटिक युक्त क्लोरीन जो कि सूक्ष्म जीवों युक्त मिट्टी द्वारा उत्पादित होता है और जो टाइफाइड बुखार के इलाज के लिए प्रभावी है, उसका नाम क्या है? तो उसका नाम क्लोरामफेनिकोल है। टेबल टेनिस से जुड़ा अंतर्राष्ट्रीय शासी निकाय कौन सा है? तो आईटीटीएफ है। भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ क्या है? तो स्ट्रोम्बोली है। भूमि यहाँ पर अधिग्रहण और नागरिकता को समाप्त करने के संबंध में कोई भी प्रावधान बनाने की शक्ति किसके पास है? तो वो है संसद के पास। प्रशासनिक सुधार आयोग की प्रारंभ में अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी? तो ये मोरारजी देसाई के द्वारा की गई थी। जीवों की वह घटना जिसमें मादा जनन कोश गर्भाधान के बिना नए जीव बनाने के लिए विकसित होता है तो वो पार्थिनोजेनेसिस कहलाता है। सीधी रेखा के सापेक्ष वस्तुओं की गति को क्या कहा जाता है? तो सीधी रेखीय गति कहा जाता है। राष्ट्रीय विकास परिषद के अध्यक्ष कौन है? तो प्रधानमंत्री। हड़प्पा सभ्यता के कस्बों को कौन से ग्रिड ग्रिड पैटर्न पैटर्न में रखा गया था? तो ये रेक्टेंगुलर जो ग्रिड है उसमें रखा गया था। ताप के स्थानांतरण को किस उपकरण से मापा जाता है? तो कैलोरीमीटर से मापा जाता है। किस अनुच्छेद के तहत संसद राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के भीतर आवास को रोजगार के लिए एक शर्त निर्धारित कर सकती है? तो अनुच्छेद नंबर 16 के तहत। महायान शब्द किस धर्म से संबंधित है? तो ये बौद्ध धर्म से संबंधित है। मधुमक्खी के छत्ते के रखरखाव को किस नाम से जाना जाता है? तो ये एपीकल्चर नाम से जाना जाता है। लोथल का प्राचीन हड़प्पा शहर किस राज्य में स्थित है? तो ये गुजरात में स्थित है। अगले प्रश्न पर चलेंगे तो यहाँ पर हिंडोला महल और जहाज महल किस क्षेत्रीय वास्तुकला शैली से संबंधित है पूछा गया, तो ये मांडू क्षेत्र से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि पेरीप्लेनेटा अमरीकाना का साधारण नाम क्या है? तो अमेरिकन कॉकरोच। भारत में चिश्ती संप्रदाय किसने स्थापित किया? तो मोइनुद्दीन चिश्ती ने। खेलों में डेकेथलॉन में कितनी प्रतिस्पर्धाएं होती हैं? तो ये दस होती हैं।
अगला क्वेश्चन यहाँ पूछा गया कि दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो ग्रीनलैंड है। लोकसभा के सभापति को अपना इस्तीफा पत्र को भेजना होगा लोकसभा के उपसभापति को। बेकिंग सोडा का सूत्र यहाँ पर N A H C O three होता है। Indian Premier League I P L में शतक मारने वाला भारतीय खिलाड़ी, पहला जो भारतीय खिलाड़ी है वो कौन है? तो वो है मनीष पांडे। यूनाइटेड नेशंस के द्वारा किस वर्ष को इंटरनेशनल राइस ईयर निर्धारित किया गया है? तो 2004 को। कबीर की रचनाओं के संकलन को क्या कहा जाता है? तो बीजक कहा जाता है। हरभजन सिंह का उपनाम आपसे पूछा गया तो द टर्बनेटर। मिट्टी को ढीला करने और मोड़ने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो यहाँ पर जोतना कहा जाता है। रंगपुर विद्रोह कब हुआ था? तो सत्रह सौ तिरासी ईस्वी में। कौन से देश में गोबी रेगिस्तान स्थित है? तो मंगोलिया में। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो असम में। कौन सा एक आग जेलिक एसिड का प्राकृतिक स्रोत है? तो टमाटर। कलमकारी चित्रकला किस राज्य से संबंधित है? तो यह है आंध्र प्रदेश से। पृथ्वी की आंतरिक गर्मी से प्राप्त ऊर्जा को क्या कहा जाता है? तो भूतापीय ऊर्जा। दिल्ली चलो का नारा किसने दिया? तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी ने। अलीगढ़ में Mohammad Mohammedan Anglo Oriental College किसने स्थापित किया था? तो ये सैयद अहमद खान जी ने स्थापित किया था। वर्ष 1833 में भारत का पहला ब्रिटिश गवर्नर जनरल कौन था? तो ये थे ब्रिटिश इंडिया कंपनी द्वारा ही इनको नियुक्त किया गया था, तो लॉर्ड विलियम बेंटिक थे। मार्तंड सूर्य मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो ये है कश्मीर में। पंचायती निर्वाचन क्षेत्र के जनक के रूप में कौन जाने जाते हैं? तो ये लॉर्ड मिंटो जाने जाते हैं। पोलैंड की मुद्रा का नाम क्या है? तो पॉलिश ज्लोटी। हाइड्रोजन का परमाणु क्रमांक क्या है? तो एक। भारत के संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाओं को सूचीबद्ध किया गया है? तो 22 भाषाओं को सूचीबद्ध किया गया है। राष्ट्रीय गृह बैंक एनएचबी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो नई दिल्ली में। पृथ्वी का द्रव्यमान आपसे पूछा गया तो 5.972 मल्टीपल 10 की पावर 24 किलोग्राम जो पृथ्वी का द्रव्यमान है वो होता है। कौन सी श्वसन एक प्रक्रिया है जिसमें जीव ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में ऊर्जा उत्पन्न करते हैं? तो अनॉक्सीय श्वसन होता है। अंतिम औपचारिकता क्या है जिसके बिना हमारे देश में कोई केंद्रीय विधेयक कानून नहीं बन सकता है? तो वो है राष्ट्रपति के हस्ताक्षर। उत्तराखंड की राजधानी आपसे पूछ ली गई तो ये है देहरादून। कनिष्क किस वंश के महान राजा थे? तो कुषाण वंश के। और भूटान की राजधानी पूछी गई थिम्पू। ईपीएफ का पूर्ण रूप एम्प्लॉयज प्रोविडेंट फंड होता है। पोर्टफोलियो सिस्टम किसके द्वारा लागू किया गया? तो लॉर्ड कैनिंग के द्वारा। घूमर लोक नृत्य कहाँ का है? तो राजस्थान का। रडार का पूरा नाम आपसे पूछा गया तो रेडियो डिटेक्शन एंड रेजिंग। अगला मुल्तान क्रिकेट स्टेडियम किस देश में स्थित है? तो यह है पाकिस्तान में। राज्यसभा के सदस्यों की कार्यावधि क्या होती है, यानी कि उनका कार्यकाल कितना होता है? तो वो होता है छः वर्ष का। किदम्बी श्रीकांत किस खेल से संबंधित है? तो बैडमिंटन से। यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के सदस्य को किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? तो राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किए जाते हैं डायरेक्टली। तुंगभद्रा बांध जो है वो कहाँ पर स्थित है? तो यह है कर्नाटका में। बर्फ के क्रिस्टल युक्त बारिश को क्या कहा जाता है? तो बर्फ ही कहा जाता है। अगला यहाँ पर सेट देखिए, संसद के किसी सत्र के सत्रावसान और अगले सत्र के आरंभ के बीच का समय अंतराल जो है वो क्या कहलाता है? तो विश्रांति कहलाता है। संयुक्त राज्य अमेरिका और यूरोप के बाहर ओलंपिक खेल पहली बार किस स्थान पर हुए? तो मेलबर्न में हुए। भारत की जनगणना कितने वर्षों के अंतराल पर की जाती है? तो 10 वर्ष के अंतराल पर की जाती है। दूसरा सबसे बड़ा प्राणी संघ कौन सा है? तो वो है मोलस्का।
लोकसभा अध्यक्ष, स्पीकर और उपसभापति, डिप्टी स्पीकर के पदों का सृजन किस वर्ष हुआ था? तो 1924 में हुआ था। फीफा द्वारा विश्व फुटबॉल चैंपियनशिप का आयोजन पहली बार कहाँ किया गया था? तो ये मोंटेवीडियो में किया गया था। नाइट्रेल और ईस्टर के अपचयन द्वारा एल्डिहाइड उत्पादन किस अभिक्रिया द्वारा किया जाता है? तो ये स्टीफेन अभिक्रिया द्वारा किया जाता है। जनरल एंटी अवॉइडेंस रूल्स गार का प्रस्ताव पहली बार पारित किया गया तो प्रत्यक्ष कर कोड 2010 के द्वारा। राज्यसभा में राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में सीटों का आवंटन किस अनुसूची के अंतर्गत आता है? तो चौथी अनुसूची के अंतर्गत इसको रखा गया है। सर्वोच्च न्यायालय किस अनुच्छेद के तहत रिट जारी कर सकता है? तो अनुच्छेद नंबर बहत्तर के तहत, सॉरी अनुच्छेद नंबर बत्तीस के तहत, यहाँ पर बहत्तर बोल दिया गया। अगला है यहाँ पर मोनाजाइट मिट्टी में कौन सा खनिज प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? तो थोरियम जो है इसमें प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। जूडो के खेल में डैन का क्या अर्थ है? तो यहाँ पर मालिक जो है डैन का यहाँ पर प्रॉपर मीनिंग होता है। विक्टोरिया झील किस महाद्वीप में स्थित है? तो अफ्रीका में। शब्द डेड बॉल किस खेल से संबंधित है? तो आप सभी जानते हैं क्रिकेट से। अगला है यहाँ पर क्रिस्टल जालक में बिंदु कोश फ्रैंकल दोष का एक प्रकार है, इसे और किस नाम से जाना जाता है? तो इसे विस्थापन दोष के नाम से जाना जाता है। विसर्पी नदी लगातार अपना मार्ग बदलने वाली नदी के बहाव क्षेत्र में आने वाले क्षेत्र बाद में किस रूप में विकसित होते हैं? तो ये ऑक्सबो झील के रूप में विकसित होते हैं। प्रसिद्ध पुस्तक किताब उल हिंद की रचना किसने की? तो अलबरूनी ने की थी। कौन सा देश इबेरिया प्रायद्वीप का एक अंग है? तो स्पेन है। उपभोक्ता मूल्य सूचकांक किसके द्वारा जारी किया जाता है? तो केंद्रीय सांख्यिकीय कार्यालय के द्वारा ये जारी किया जाता है। कौन सा उपकरण पास्कल के नियम पर आधारित है? तो ये है हाइड्रोलिक जो लिफ्ट है ये पास्कल के नियम पर आधारित है। सैनिक कानून भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत संरक्षित है? तो अनुच्छेद नंबर चौंतीस के अंतर्गत। थोक मूल्य सूचकांक एसपीआई किसके द्वारा प्रकाशित किया जाता है? तो वित्तीय सलाहकार कार्यालय के द्वारा। नीति निर्देशक सिद्धांतों का लक्ष्य किस प्रकार के जनतंत्र की स्थापना करना है? तो सामाजिक और आर्थिक जनतंत्र की स्थापना करना है। भारत के किन दो राज्यों में भूतापीय ऊर्जा से संबंधित प्रयोगात्मक परियोजनाएँ स्थापित की गई हैं? तो ये हिमाचल प्रदेश, जम्मू और कश्मीर में। सिलसिला शब्द का संबंध किससे है? तो सूफी संप्रदाय से है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं हमारे कि घोड़ों को दागने की प्रथा किसके द्वारा शुरू की गई थी? तो ये की गई थी अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा। संशोधित कैथोड किरण ट्यूब में धनावेशित कण क्या कहलाते हैं? तो कैनाल किरणें कहलाती हैं। गोलाकार शैल के भीतर किसी कण पर लगने वाला गुरुत्वाकर्षण बल क्या होता है? तो वो शून्य होता है। तने अथवा शाखाओं पर पत्तियों की व्यवस्था क्या कहलाती है? तो फाइलोटैक्सी कहलाती है। मद्रास और बॉम्बे का विकेंद्रीकरण किस अधिनियम द्वारा किया गया था? तो अठारह अठारह सौ इकसठ के अधिनियम के द्वारा ये किया गया था। वित्तीय क्षेत्र विकास परिषद एफएसडीसी की स्थापना किसको प्रतिस्थापित करने के लिए हुई? तो ये हुई पूंजी बाजार पर उच्च स्तरीय कमेटी के लिए। करदाताओं पर उनकी संवहनीयता लगने वाला प्रो पुअर गरीबों के हित में जो टैक्स है वो कौन सा है, वो कर कौन सा है? तो प्रगतिशील कराधान उसे कहा जाता है। किस त्यौहार को रंगों का त्यौहार कहा जाता है? देखिए इस तरह का प्रश्न भी पूछ लिया जाता है कभी, बिल्कुल एकदम हल्का प्रश्न, तो ये कहा जाता है होली को। अगला है राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? तो 1992 में। किस नृत्य शैली को पूर्व की गाथा के रूप में जाना जाता है? तो कथकली को।
गोम्बेयट्टा की पारंपरिक कठपुतलियों का संबंध किस राज्य से है? तो ये है कर्नाटका से। बाल श्रम रोकथाम अधिनियम संशोधित किया गया 2016 के अनुसार किस आयु वर्ग तक के बच्चों के लिए श्रम पूर्णतः प्रतिबंधित है? तो 14 वर्ष तक के बालकों के लिए। मानव शरीर में पाए जाने वाला कौन सा उत्तक सबसे कठोर और अस्थिमयी उत्तक कहलाता है? तो वो अस्थि कहलाती है। द्वितीय पिछड़ी जाति आयोग की अध्यक्षता किसने की? तो बीपी मंडल जी ने। किस राज्य में स्थायी जंगल सर्वाधिक संख्या में है? तो मध्य प्रदेश में। बहमनी राज्य किसके शासन के तहत सर्व सर्वाधिक शक्तिशाली था? तो महमूद गवन के समय पर। आमिर तैमूर ने दिल्ली पर किस वर्ष आक्रमण किया? तो तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में। किसने नारा दिया तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा? तो ये सुभाष चंद्र बोस जी ने नारा दिया। कौन सी श्वसन ऑक्सीजन की सहायता से ऊर्जा उत्पादन की एक प्रक्रिया है? तो ये है वायुजीवी श्वसन, एरोबिक। सुनील छेत्री किस खेल या स्पोर्ट्स से संबंधित हैं? तो फुटबॉल से। पानी की बूंदों के रूप में नमी के स्रावित होने को क्या कहा जाता है? तो वृष्टि कहा जाता है। भारत के योजना आयोग को किस संगठन द्वारा प्रतिस्थापित किया गया था? तो नीति आयोग के द्वारा प्रतिस्थापित किया गया था। मलेशिया की मुद्रा का नाम क्या है? तो मलेशियाई रिंगित है। राष्ट्रीय प्रबंधन संस्थान एन आई बी एम कहाँ पर स्थित है? तो ये पुणे में स्थित है। विद्युत में के सी एल का पूर्ण रूप क्या है? तो किरचॉफ का धारा नियम है। कौन सा स्वतंत्रता सेनानी लोकप्रिय रूप से लोकनायक के रूप में जाना जाता है? तो जयप्रकाश नारायण जी। क्या भारत के राष्ट्रपति ने अब तक वित्तीय आपातकाल घोषित किया है? तो कभी भी अभी तक भारत में ऐसी स्थिति नहीं आई कि भारत में वित्तीय आपातकाल घोषित करना पड़े। लाहौर सत्र कब आयोजित हुआ था? तो उन्नीस सौ उनतीस में। सचिन तेंदुलकर ने किस टीम के खिलाफ अपना सौवां अंतर्राष्ट्रीय शतक लगाया? तो बांग्लादेश के खिलाफ। किस देश में सेंट जॉर्ज पार्क स्टेडियम स्थित है? तो ये दक्षिण अफ्रीका में। प्लास्टर ऑफ पेरिस के लिए कौन सा सूत्र है? तो C A S O four into one by two S two O यहाँ पर आपका प्लास्टर ऑफ पेरिस का सूत्र होता है। अमृतसर में सिंह सभा आंदोलन कब गठित हुआ था? तो अठारह सौ तिहत्तर में। उच्च तापक्रम पर पृथ्वी की सतह के नीचे स्थित गैस युक्त पिघली हुई चट्टान सामग्री को क्या कहा जाता है? तो मैग्मा कहा जाता है। संविधान की कौन सी अनुसूची राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की सूची देता है? तो प्रथम अनुसूची में ये चीज़ें दी गई हैं। 1875 से 1900 ईस्वी के बीच हुए मुंडा विद्रोह का नेता कौन था? तो बिरसा मुंडा जी थे। नाटक शकुंतला के लेखक कौन है? तो कालिदास जी हैं। एशिया कप किस खेल से संबंधित है? तो क्रिकेट से। मुख्य चुनाव आयुक्त के कार्यकाल, कार्यालय का कार्यकाल कितना होता है? तो छः वर्ष का। देश और महाद्वीपों में से सहारा रेगिस्तान कहाँ पर स्थित है? तो उत्तरी अफ्रीका में। भक्ति संतों में से किसने पुष्टि मार्ग के दर्शन को प्रतिपादित किया था? तो ये वल्लभाचार्य जी ने किया था। चंद्रमा का द्रव्यमान भी पूछ लिया गया तो seven point three seven three four seven into ten की पावर ट्वेंटी टू किलोग्राम जो है यहाँ पर चंद्रमा का द्रव्यमान होता है। कौन सी भाषा को भारत सरकार की राजभाषा के रूप में घोषित किया गया? तो हिंदी को।
मुगल लघु चित्रकारी किसके शासनकाल में अपने शिखर पर पहुंच गई थी? तो वो जहांगीर के शासनकाल में अपने शिखर पर पहुंच गई थी। राज्यसभा का पहला अध्यक्ष कौन था? तो डॉक्टर एस राधाकृष्णन। भारत के राष्ट्रपति के कार्यकाल, कार्यालय का कार्यकाल कितना होता है? तो वो होता है पाँच वर्ष का। कौन सा दुनिया में न्यूनतम घनी आबादी वाला स्थान है? तो ग्रीनलैंड। सर्दियों के मौसम में बोए जाने वाले फसलों को क्या कहा जाता है? तो रबी की फसल कहा जाता है। उकाई बांध कहाँ पर स्थित है? तो ये है गुजरात में। किस राज्य में हॉर्नबिल उत्सव जो है वो मनाया जाता है? तो ये नागालैंड में मनाया जाता है। ईएसआईसी का संपूर्ण रूप या विस्तारित रूप क्या है? तो एम्प्लॉइज स्टेट इंश्योरेंस कॉरपोरेशन। लोकसभा का अध्यक्ष किसके द्वारा चुना जाता है? तो लोकसभा के सभी सदस्यों के द्वारा चुना जाता है। सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? पश्चिम बंगाल में। आवर्ती फ्रिक्वेंसी के लिए सूत्र क्या है? तो एक बटे आवर्तकाल। कनाडा की राजधानी क्या है? तो ओटावा। पंजाब की राजधानी चंडीगढ़। हॉकी खिलाड़ी मेजर ध्यानचंद का उपनाम क्या है? तो जादूगर कहा जाता है इन्हें, विजार्ड। राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा में नामित सदस्यों की संख्या कितनी होती है? तो ये होती है दो। हीलियम की परमाणु संख्या भी दो होती है। अलाउद्दीन खिलजी का प्रसिद्ध दास कौन था? तो मलिक काफूर जो है अलाउद्दीन खिलजी का प्रसिद्ध दास था। और ये छः एक दो हज़ार उन्नीस की shift number two RPF sub inspector का पेपर का आपका पहला क्वेश्चन। विंध्य और सतपुड़ा पर्वतमाला को जोड़ने वाला कौन सा लिंक है? तो यह है मैकेल रिज। आर्थिक उत्तरदायित्व और बजट प्रबंधन एफ आर बी एम अधिनियम का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो आर्थिक एकत्रीकरण। किलिमंजारो पर्वत श्रृंखला किस महाद्वीप में है? तो यह है अफ्रीका महाद्वीप में। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम ने किस वर्ष में अपनी पहली मानव विकास रिपोर्ट जारी की? तो उन्नीस सौ नब्बे में। उसके बाद यहाँ पर अगला क्वेश्चन पूछा गया कि अफ्रीका के अर्धशुष्क उष्णकटिबंधीय सवाना क्षेत्र को किसके रूप में जाना जाता है? तो साहेल के रूप में। किस भारतीय संविधान के लिए आपातकाल का प्रावधान है? तो यहाँ पर भाग नंबर अठारह में। अगला प्रश्न देखिएगा कि सुप्रीम कोर्ट के परामर्श क्षेत्राधिकार की अवधारणा क्या है? तो कनाडा। अगला है यहाँ पर लावणी किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? तो ये महाराष्ट्र का। डीएनए में से एक आरएनए पर आनुवंशिक जानकारी की प्रतिलिपि बनाने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो प्रतिलेखन कहा जाता है। मेघालय पठार को मालदा खंड से कौन अलग करता है? तो भारतीय प्रायद्वीप पठार। बी ड्रिलिंग कौशल किस खेल से संबंधित है? तो ये हॉकी से संबंधित है। सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी के संरेखित होने पर किस प्रकार की भर्ती आती है? तो वह आती है रिक्ति भर्ती। एक अतिरिक्त गुणसूत्र इक्यावन, इक्कीस की उपस्थिति के कारण होने वाले विकार का नाम क्या है? तो डाउन सिंड्रोम। दो तरंगों की अत्यधिक शक्ति के कारण प्रकाश की तीव्रता का असमान वितरण क्या है? तो वो है हस्तक्षेप। सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय की अवधारणा किस क्रांति से ली गई है? तो रूसी क्रांति से ली गई है। भारतीय संविधान का अंतिम हस्ताक्षरकर्ता किसे माना जाता है? तो सुप्रीम कोर्ट को माना जाता है। कौन सा दुनिया का सबसे ऊंचा पठार है? तो तिब्बत का पठार है। जिस दर पर बैंक बैंकों को कर्ज देता है उसे क्या कहा जाता है? तो उसे बैंक रेट कहा जाता है, बैंक दर कहा जाता है। प्रति इकाई आयत के द्विध्रुवीय कीचड़ को क्या कहा जाता है? तो ध्रुवीकरण कहा जाता है।
स्त्रीलिंग चौराहों पर महिलाओं में परागकणों का स्थान क्या है? तो परागण है। वेनिस का एक प्रसिद्ध यात्री कौन था? तो मार्को पोलो। मिलिंद पन्हों में मिलिंद में बौद्ध धर्म से जुड़े सवालों का जवाब किसने दिया है? तो नागेश्वर जी ने दिया है। कौन से देश ने पहली बार राष्ट्रीय योजना बनाई है? तो रूस ने। चर चुंबकीय क्षेत्र के माध्यम से विद्युत प्रवाह के उत्पादन की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो विद्युत चुंबकीय प्रेरण कहा जाता है। महादाई जल विवाद न्यायाधिकरण में कौन से राज्य शामिल हैं? तो गोवा, कर्नाटक और महाराष्ट्र इसमें शामिल हैं। किस योग में असहाय भुजंगासन प्रदर्शित करता है? तो कोबरा में। नदी के मार्ग में बनने वाली नई जलोढ़ मिट्टी को क्या कहा जाता है? खादर कहा जाता है। किसी यौगिक में परमाणुओं की संख्या का बहुत सरल अनुपात ज्ञात करने के लिए किस सूत्र का उपयोग किया जाता है? तो औपचारिक सूत्र का। राष्ट्रपति की अनुपस्थिति में भारत का कार्यवाहक राष्ट्रपति कौन होता है? तो भारत के उपराष्ट्रपति होते हैं। कौन एक प्रसिद्ध विज्ञान कथा पुस्तक है? तो सूर्य सिद्धांत। भारतीय संविधान कितने वर्ष से कम उम्र के बच्चों के रोजगार पर प्रतिबंध लगाता है? तो चौदह वर्ष से कम उम्र के बच्चों के रोजगार पर प्रतिबंध लगाता है। किसने अपने हमलों में प्रसिद्ध सोमनाथ मंदिर के साथ अन्य मंदिरों को सत्रह बार लूटा और नष्ट किया है? तो ये था महमूद गजनी। प्रसिद्ध बोरोबुदूर मंदिर किसको समर्पित है? तो ये बुद्ध को समर्पित है। किस कार्यक्षमता को कणों से भरे कुल अंतरिक्ष के प्रतिशत के रूप में कहा जाता है? पैकिंग कार्यशीलता। एक प्रणाली की इकाइयों को दूसरी प्रणाली में बदलने के लिए किस पद्धति का उपयोग किया जाता है? तो परिमाण विश्लेषण का। राष्ट्रपति द्वारा किसी विधेयक को मंजूरी दिए बिना और उसे वापस नहीं लेने पर जिसे अनिश्चित काल के लिए लंबित रखा जाता है उसे क्या कहा जाता है? तो पॉकेट वीटो कहा जाता है। किस क्षेत्र में वानिकी का प्रतिशत सर्वाधिक है? तो मिजोरम में। 1945 में जन योजना किसके द्वारा तैयार की गई थी? तो एम एन रॉय के द्वारा। फिरोज शाह तुगलक ने किस प्रसिद्ध शहर का गठन किया था? तो हिसार का। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि कैग किन खातों का लेखा परीक्षण करता है? तो केंद्र सरकार, राज्य सरकार और वित्तीय सहायता प्राप्त अन्य सरकारी संस्थानों का। विश्व प्रसिद्ध चार मीनार कहाँ पर स्थित है? तो यह है हैदराबाद में। कंपाउंड माइक्रोस्कोप का कौन सा लेंस वास्तविक उल्टा और बड़ा प्रतिबिंब बनाता है? तो ऑब्जेक्टिव। प्रसिद्ध कृषि आंदोलन तेभागा किस प्रांत में हुआ था? तो ये हुआ था बंगाल में। किस शहर को उत्तर पूर्व भारत का प्रवेश द्वार कहा जाता है? तो गुवाहाटी को। पंचायतों की शक्तियों, अधिकारों और कर्तव्यों को संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में किस संशोधन द्वारा शामिल किया गया था? तो तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा। वांडीवाश का निर्णायक युद्ध किन के बीच लड़ा गया था? तो अंग्रेज और फ्रांसीसियों के बीच। भारतीय कृषि को अक्सर क्या कहा जाता है? तो मानसून मानसून पर दांव। कार्बनिक यौगिकों में अचक्रीय या खुली श्रृंखला वाले यौगिकों को क्या कहा जाता है? तो एलिफैटिक यौगिक कहा जाता है। क्योटो प्रोटोकॉल का उद्देश्य क्या है? तो ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को कम करना। राष्ट्रीय राजमार्ग वन दिल्ली से कहाँ तक जाता है? तो अमृतसर तक जाता है। केंद्र और राज्यों के संबंधों के निर्धारण के लिए बने दूसरे आयोग की अध्यक्षता किसने की? तो एम एम मुंशी ने की। मेडन ओवर किस खेल से संबंधित है? तो ये क्रिकेट से संबंधित है। काम करने अथवा ऊर्जा स्थानांतरण की दर को क्या कहा जाता है? तो शक्ति कहा जाता है। विद्युत और चुंबकीय क्षेत्र द्वारा त्वरण के अंतर्गत विद्युत आवेशित कणों को किसके रूप में प्रेषित किया जाता है? तो विद्युत चुंबकीय विकिरण के तौर पर। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में किस बहुमत के आधार पर किया जाता है? तो संसद के विशेष बहुमत के आधार पर किया जाता है। किसी पदार्थ के अपने दर्पण प्रतिबिंब पर असंवेदनशील न होने का गुण क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है चिरैलिटी। ब्रीडिंग की वह कौन सी प्रक्रिया है जिसके द्वारा उच्च विटामिन अथवा प्रोटीन और अत्यधिक वास वाली फसलें उगाई जाती हैं? तो बायो फोर्टिफिकेशन कहलाता है। राज्य मंत्रियों की शपथ या प्रशासन संविधान की किस अनुसूची के अंतर्गत आता है? तो ये तीसरी अनुसूची के अंतर्गत आता है। हाइड्रोक्लो हाइड्रोलिक तनाव और उससे संबंधित आयतनिक तनाव के अनुपात को क्या कहा जाता है? तो आयतन प्रत्यस्था मापांक कहा जाता है। अनुसूचित क्षेत्रों के संबंध में संसदीय कानून बनाने का अधिकार किसके पास होता है? तो राज्यपाल के पास ये होता है। किसने सिखों को एक सैन्य संप्रदाय में बदल दिया? तो गुरु हरगोविंद सिंह ने। वे जानवर जिनकी कोशिकाएं बाह्य और आंतरिक झिल्ली के बीच भ्रूण परत में व्यवस्थित रहती हैं क्या कहलाते हैं? तो डाइप्लोब्लास्टिक जानवर कहलाते हैं। किसने मणिपुरी नृत्य को शांति निकेतन में प्रदर्शन कर उसे उसकी ख्याति वापस दिलाई? तो रविंद्रनाथ टैगोर जी ने। जम्मू कश्मीर के स्थानीय निवासियों को स्थायी आवासीय प्रदान करने का अधिकार किसके पास होता है? तो राज्य विधानमंडल को। यूरोप के किस देश में बंदरगाह नहीं है? तो स्विट्जरलैंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं जो पूछा गया है आपसे। अर्थशास्त्र वह विज्ञान है जिसके अंतर्गत मानव व्यवहार का विकल्प के रूप में प्रयोग किए जाने वाले परिणाम और अपर्याप्त आय के अंतर संबंध के रूप में अध्ययन किया जाता है। यह कथन किसका है? तो यह कथन है रॉबिन्स का। एकीकृत ऊर्जा नीति के अनुसार बिजली की मांग आठ लाख मेगावाट कब तक होने की संभावना है? तो 2031 से 32 के मध्य। पनामा नहर किसको जोड़ती है? तो अटलांटिक महासागर के साथ प्रशांत महासागर को। जेमू ग्लेशियर किस राज्य में पाया जाता है? तो सिक्किम में पाया जाता है। श्रीलंका में जातीय संघर्ष में मध्यस्थता के लिए प्रसिद्ध भारतीय भारत श्रीलंका समझौते पर हस्ताक्षर किए गए उन्नीस सौ सत्तासी में। पानीपत की तीसरी लड़ाई में मराठाओं को किसने हराया? तो अहमद शाह अब्दाली ने। संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का प्रावधान किस संविधान से लिया गया है? तो ये लिया गया है ऑस्ट्रेलियन संविधान से। वेदों में से किसे ब्रह्मवेद के नाम से भी जाना जाता है? तो ब्रह्मवेद के नाम से अथर्ववेद को जाना जाता है। एफ आई जी किस खेल का शासी निकाय है? तो जिम्नास्टिक का। कौन सा लोह है और इस्पात कारखाना कर्नाटक में स्थित है? तो यह है भद्रावती। दिल्ली के प्रसिद्ध शासक फरीद को और किस नाम से जाना जाता था? तो फरीद को शेरशाह के नाम से जाना जाता था। और ध्यान रखिएगा शेरशाह सूरी जो है इन्होंने ही बनाया था जीटी रोड यानी कि ग्रैंड ट्रंक रोड।
अगला है, संविधान में किस संशोधन अधिनियम के द्वारा मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया है? तो बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा। भारतीय न्याय प्रणाली किस प्रकार की न्याय प्रणाली का पालन करती है? तो एकीकृत न्याय प्रणाली का पालन करती है। गैर निष्पादित संपत्ति एनपीए का एक लोन या एडवांस है जो कितने दिनों की अवधि के लिए मूल या ब्याज भुगतान पर ओवरड्यू रहता है? तो नब्बे दिन के लिए। अंटार्कटिका में कौन सा भारतीय शोध केंद्र है? तो दक्षिण गंगोत्री। फुटबॉल टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो ग्यारह। वसुंधारा जल विवाद अधिकरण में कौन से राज्य शामिल हैं? तो ओडिशा और आंध्र प्रदेश। भारत में संविधान सभा का गठन कब किया गया? तो 1946 में। कौन सी मिट्टी रेगुर मिट्टी के रूप में भी जानी जाती है? तो काली मिट्टी। वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट तैयार की जाती है संयुक्त राष्ट्र सतत विकास समाधान नेटवर्क के द्वारा। जीव विज्ञान की वह कौन सी शाखा है जिसके तहत उत्तकों का अध्ययन किया जाता है? तो उत्तक विज्ञान। क्या टेट्राफ्लोरेथेन को मुक्त मौलिक या परसल्फेट उत्प्रेरक के साथ उच्च दबाव पर गर्म करने पर निर्मित होता है? तो क्या निर्मित होता है? ये होता है Teflon. Sultan Azlan Shah hockey cup जो है वो किससे, आपको पता ही लग गया आंसर की फील्ड हॉकी से ये संबंधित होता है। हरिहर और बुक्का ने किस प्रसिद्ध साम्राज्य की स्थापना की थी? तो ध्यान रखिएगा, हरि और हर और बुक्का जी जो हैं इन्होंने विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी। कौन सा पदार्थ रासायनिक अभिक्रिया की दर को बदलता है और अभिक्रिया के दौरान रासायनिक रूप से अलग रहता है? तो ये उत्प्रेरक होते हैं। प्रसिद्ध शासकों में से कौन तुलुवा राजवंश से संबंधित है? तो कृष्णदेव राय जी जो हैं वो तुलुवा राजवंश से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपसे पूछा गया कि कौन सी नदी बर्ड फुट डेल्टा बनाती है? तो ये मिसिसिपी की नदी बनाती है। यदि राष्ट्रपति संसद के पुनर्विचार के लिए विधेयक वापस लौटाते हैं तो इसे क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है निलंबन, निषेधाधिकार, वीटो। यूराल पर्वत और यूराल नदी यूरोप को किससे अलग करती है? तो एशिया से। वह खाद्य श्रृंखला जिसमें पहला स्तर पौधों के साथ उत्पादक के रूप में शुरू होता है और अंतिम स्तर पर के रूप में मांसाहारी उपभोक्ता के साथ समाप्त होता है, वो क्या कहलाता है? तो वो ग्रेजिंग खाद्य श्रृंखला कहलाती है। व्यापार, वाणिज्य और भारत के क्षेत्र के भीतर गमनागमन का वर्णन संविधान के किस भाग के अंतर्गत किया गया है? तो भाग नंबर तेरह के अंदर इसका वर्णन किया गया है। किसकी सिफारिश पर न्यूनतम समर्थन मूल्य लागू किया गया था? तो कृषि लागत और मूल्य आयोग सी ए सी पी की सिफारिश पर। किसने भारत में गोवा कार्निवाल की शुरुआत की? तो पुर्तगालियों ने। हमारे संविधान की प्रस्तावना में दिए गए स्वतंत्रता, समता और बंधुता के आदर्शों को किस संविधान से लिया गया है? तो फ्रेंच से। पेंटाथलॉन खेल में कितनी स्पर्धाएं होती हैं? तो पांच होती हैं। पॉलीपेप्टाइड से एमिनो अम्ल बनने की बहुलीकरण प्रक्रिया को कौन प्रदर्शित करता है? तो ट्रांसलेशन। आवेशित कणों या आयनों को उच्च ऊर्जा में त्वरित करने के लिए कौन सी मशीन का उपयोग किया जाता है? तो साइक्लोट्रॉन। इल्तुतमिश ने किसे अपना उत्तराधिकारी घोषित करने का निर्णय किया? तो रजिया को। भारत में कानून बनाने वाला सर्वोच्च संस्थान कौन सा है? तो संसद। केरल और कर्नाटक में मानसून से पूर्व होने वाली वर्षा को किसके रूप में जाना जाता है? तो मैंगो वर्षा के रूप में।
भारत की पहली बोली जाने वाली जो फिल्म है, यानी कि बोलने वाली जो फिल्म है वो कौन सी है? तो वो है आलम आरा। किसको भारत की आध्यात्मिक राजधानी कहा जाता है? तो वाराणसी को। बिजली के फेज सिग्नल अथवा आवृत्ति को बिना बदले प्राथमिक परिपथ से द्वितीय परिपथ में ले जाने के लिए किस विद्युत स्थैतिक डिवाइस का उपयोग किया जाता है? तो ट्रांसफार्मर का। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर सकते हैं? तो अनुच्छेद नंबर 123 के अकॉर्डिंग। एक धर्म के अपनाने, अभ्यास और प्रचार करने का अधिकार भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो अनुच्छेद नंबर 25 के अंतर्गत। एक ग्रह, क्षुद्र ग्रह या धूमकेतु की कक्षा में वह स्थान जहां से वह सूर्य से सबसे अधिक दूरी पर होता है और उसे क्या कहा जाता है? तो उसे कहा जाता है नक्षत्र। पहली एशियाई कबड्डी चैंपियनशिप किस वर्ष आयोजित की गई थी? तो 1980 में। भारतीय योजना के पहले ब्लूप्रिंट, ब्लूप्रिंट का जो प्रस्ताव है उसको देने का जो श्रेय जाता है वो किसे जाता है? तो एम विश्वेश्वरैया जी को जाता है। किस नदी पर राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या 2 स्थापित किया गया है? तो ये किया गया है ब्रह्मपुत्र नदी पर। इलेक्ट्रोड और इलेक्ट्रोलाइट के बीच विकसित होने वाले विभवांतर को क्या कहा जाता है? तो इलेक्ट्रोड विभव कहा जाता है। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत किस संविधान से लिए गए हैं? तो आयरिश संविधान से लिए गए हैं। गोलाकार दर्पण या लेंस के केंद्र अथवा वक्रता केंद्र के माध्यम से गुजरने वाली एक काल्पनिक रेखा को क्या कहा जाता है? तो ऊर्ध्वाधर अक्ष कहा जाता है। तराइन की दूसरी लड़ाई कब लड़ी गई थी? तो ग्यारह सौ बानवे में लड़ी गई थी। भारत की दूसरी पंचवर्षीय योजना का मुख्य लक्ष्य क्या था? भारत भारी उद्योग और पूंजीगत सामान जो है वो यहाँ पर इसका लक्ष्य रखा गया था। संजियोस्पर्म में अपने बीज में एक से अधिक भ्रूण पैदा करने की घटना को क्या कहा जाता है? तो ये पोलियोम्ब्रोनी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं जो कि आपसे पूछा गया है ए दस जनवरी 2019 की शिफ्ट में आरपीएफ सब इंस्पेक्टर में। मिजोरम की राजधानी क्या है? तो आइजोल। भारत का संविधान भारत का वर्णन करता है राज्यों के संघ के रूप में। अगला प्रश्न, उपराष्ट्रपति का एक सदस्य है, न तो लोक सदन और न ही राज्यसभा का। तो उपराष्ट्रपति ना तो आपके लोकसभा का सदस्य होता है और ना ही राज्यसभा का सदस्य होता है। तो दबाव का सूत्र क्या है? तो बल बटे क्षेत्र। किस वर्ष को संयुक्त राष्ट्र द्वारा अंतर्राष्ट्रीय जल सहयोग का वर्ष घोषित किया गया था? तो 2013 को। राष्ट्रकूट का शाही प्रतीक क्या था? तो गोल्डन ईगल। एक रतल जल द्वारा गैस जल वाष्प में परिवर्तित होने वाली प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? वाष्पीकरण कहा जाता है। कार्बन की परमाणु संख्या क्या है? तो छः है। जवाहरलाल नेहरू की मृत्यु पर तुरंत भारत के अंतरिम प्रधानमंत्री के रूप में किसने काम किया? तो गुलजारी लाल नंदा जी ने काम किया। भारतीय क्रिकेट टीम ने अपना पहला एक दिवसीय मैच किस टीम के साथ खेला? तो इंग्लैंड के साथ। एनपीसीआई का विस्तार क्या है? भारत का राष्ट्रीय भुगतान निगम। वारली फोक पेंटिंग भारत के किस राज्य से संबंधित है? तो यह है महाराष्ट्र से। सरदार सरोवर बांध कहाँ पर स्थित है? तो ये गुजरात में स्थित है। मीथेन का सूत्र क्या होता है? तो सी एच फोर होता है। दुनिया में क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे बड़ा देश कौन सा है? तो रशिया यहाँ पर सबसे बड़ा देश है, रूस यहाँ पर सबसे बड़ा देश है।
2011 की जनगणना के अनुसार कौन सा राज्य सबसे घनी आबादी वाला राज्य है? तो बिहार। सांची का स्तूप कहाँ पर स्थित है? तो ये मध्य प्रदेश में स्थित है। ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट किस खेल से संबंधित है? तो ये टेनिस से संबंधित है। पौधों के स्वस्थ विकास के लिए पोषक तत्वों के रूप में मिट्टी में जो पदार्थ जोड़े जाते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? तो उन्हें उर्वरक कहा जाता है। ब्राज़ील की मुद्रा का नाम क्या है? तो ब्राज़ीलियाई असली है। केन्या की राजधानी नैरोबी है और चंद्रमा और पृथ्वी के बीच की दूरी क्या है? तो three point eight four into ten की पावर फाइव किलोमीटर है। पीटी उषा का उपनाम क्या है? तो पथ्योली एक्सप्रेस। किस महाद्वीप में ग्रेट विक्टोरिया रेगिस्तान स्थित है? तो ऑस्ट्रेलिया में। आधुनिक मनु के नाम से किसे जाना जाता है? तो बी आर अंबेडकर को। तृतीय गोलमेज सम्मेलन कब आयोजित किया गया था? तो 1932 ईस्वी में। कौन सा सिलिकेट खनिजों का एक समूह है जिसमें परिपूर्ण दरार होती है, जिससे वे पतली प्लेटों में आसानी से विभाजित हो जाते हैं? तो मीका। हिमाचल प्रदेश का लोकप्रिय लोक नृत्य कौन सा है? तो चरबा। भारत के संघीय न्यायालय की स्थापना किस वर्ष में की गई थी? तो उन्नीस सौ सैंतीस में की गई थी। ओपन एंडेड और क्लोज एंडेड स्कीम किसमें उपयोग की जाने वाली शर्तें हैं? तो ये म्यूचुअल फंड में उपयोग की जाने वाली शर्तें हैं। वल्लभी विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित था? तो गुजरात में स्थित था। कौन भारतीय संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कर सकता है? तो लोकसभा अध्यक्ष। सोनार का विस्तार क्या है? तो ध्वनि नेविगेशन और रेंजिंग। पर्थ स्टेडियम किस देश में स्थित है? तो ये ऑस्ट्रेलिया में। शिलालेखों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो एपिग्राफी कहा जाता है। मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो ये है मुंबई में। पेंच राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो मध्य प्रदेश में। भारत के राष्ट्रपति द्वारा चुना जाता है निर्वाचक मंडल द्वारा अप्रत्यक्ष चुनाव। सीए भवानी देवी किस खेल से जुड़ी हैं? तो तलवारबाजी से। लासौर त्योहार किस धर्म के द्वारा मनाया जाता है? तो ये बौद्ध धर्म के द्वारा मनाया जाता है। वह प्रक्रिया जिससे हरे पौधे सूर्य के प्रकाश और क्लोरोफिल की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड और पानी से अपना भोजन बनाते हैं, उन्हें कहा जाता है तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कहा जाता है। अगला पेपर यहाँ पर दस एक का ही शिफ्ट नंबर तीन का। मांड कहाँ के लोक नृत्य की शैली है? तो राजस्थान की। भारत के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो वो की जाती है राष्ट्रपति के द्वारा। नेक्स्ट है यहाँ पर आंद्रे अगासी का उपनाम क्या है? तो the Las Vegas kid. Tarapur नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र कहाँ पर स्थित है? तो यह है महाराष्ट्र में। शब्द बटरफ्लाई स्ट्रोक किस खेल से संबंधित है? तो यह तैराकी से संबंधित है। उच्च से निम्न शीर्षों की ओर बहने वाली महासागरीय धाराएँ क्या कहलाती हैं? तो शीतल कहलाती हैं। इंडियम तत्व की परमाणु संख्या कितनी है? 49। त्वरण ज्ञात करने का सूत्र क्या है? वेग बट्टे समय। एसिटिक अम्ल का आईयूपीएसी नाम क्या है? तो एथेनॉइक एसिड है। कोशिका में राइबोसोम की खोज किसने की? तो जॉर्ज इमिल फैलाडे ने की। अगला है यहाँ पर नाइट्रस ऑक्साइड HNO2 का आयनीकरण नियतांक कितना है? तो 4.5 पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर माइनस फोर है। स्विट्जरलैंड की मुद्रा का नाम क्या है? तो स्विस फ्रैंक।
कॉर्नर किक शब्द का प्रयोग किस खेल में होता है? तो फुटबॉल में होता है। उदार विनिमय दर प्रबंधन प्रणाली L E R M S का विघटन कब हुआ था? तो मार्च उन्नीस सौ तिरानवे में हुआ था। भारतीय संसद का निचला सदन क्या कहलाता है? तो लोकसभा कहलाता है। भगवान गोमतेश्वर की मूर्ति कहाँ पर है? तो श्रवणबेलगोला में है। अनब्रेकेबल एन ऑटोबायोग्राफी पुस्तक किसने लिखी है? तो मैरी कॉम ने लिखी है। राज्य विधानसभाओं के चुनाव का दायित्व किसका होता है? तो केंद्रीय चुनाव आयोग का होता है। कलकत्ता क्रिकेट एवं football club C C and F C की स्थापना कब की गई? तो उन्नीस सौ बहत्तर एडी में की गई। भारत के खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण एफ एस एस ए आई का मुख्यालय कहाँ पर है? तो वो नई दिल्ली में है। सूर्य और बृहस्पति के बीच की दूरी कितनी है? तो सात सौ अठहत्तर पॉइंट पाँच मिलियन किलोमीटर। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अधिवेशन कहाँ हुआ? तो बॉम्बे में हुआ था। पद्मपाणि बोधिसत्व के चित्र कहाँ पाए गए हैं? तो ये अजंता की गुफाओं में पाए गए हैं। अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी क्रिकेट मैचों में शतक बनाने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेट खिलाड़ी कौन बनी है? तो हरमनप्रीत कौर बनी है। तेरहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर विजय एल केलकर थे। आपदा प्रबंधन विधेयक अधिनियम कब पास हुआ था? तो 2005 में पास हुआ था। मोरक्का की राजधानी क्या है? तो रब्बात है। और पद्मा नदी किस देश में बहती है? तो ये बांग्लादेश में बहती है। अगला प्रश्न यहाँ देखिएगा जो कि आपसे पूछा गया एग्जाम में कि भारत के किस राज्य की विधानसभा की सीटों की संख्या सर्वाधिक है? तो उत्तर प्रदेश। और इस बार के एग्जामिनेशन में भी ये सवाल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। एका आंदोलन के नेता कौन थे? तो यहाँ पर मदारी पासी। मृदा का मृत कार्बनिक घटक क्या कहलाता है? तो ह्यूमस कहलाता है। एसआई पद्धति में गुणज दस की घात माइनस इक्कीस जो है किसका उपसर्ग है? तो ये है जेप्टो का। जीवन स्मृति पुस्तक किसने लिखी है? तो रविंद्रनाथ टैगोर ने। प्रकाश तरंग का सिद्धांत किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया था? तो क्रिस्टियान ह्यूजेंस के द्वारा। भारत के सांस्कृतिक इतिहास में उत्तर के नगरों और दक्षिण के द्रविड़ों का संबंध किससे है? तो मंदिरों से है। 1946 में बनी अंतरिम कैबिनेट की अध्यक्षता किसने की थी? तो जवाहरलाल नेहरू ने की थी। भारत के संघ शासित प्रदेश किसके द्वारा शासित होते हैं? तो भारत के राष्ट्रपति के द्वारा। नील की खेती दो प्रमुख पद्धतियां निज और क्या थी? तो दूसरी थी यहाँ पर रैयत। सीआरआर का पूर्ण रूप क्या है? तो कैश रिजर्व रेशियो। राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो तीस वर्ष होनी चाहिए। सामान्य तौर पर क्या है जो कि पत्तियों से खनिज पदार्थों को पौधों के अन्य भागों में ले जाता है? तो फ्लोएम है। गडकरी विद्रोह कहाँ पर हुआ था? तो ये हुआ था कोल्हापुर में। जापान की खाई ट्रेंच किस महासागर में स्थित है? तो ये प्रशांत महासागर में स्थित है। किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा सिक्किम को भारतीय संघ में पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था? तो छत्तीसवां संवैधानिक संशोधन। शारीरिक स्वास्थ्य के संबंध में कौन सा शब्द व्यक्ति द्वारा दिशा बदलने की शीघ्रतम योग्यता को परिभाषित करता है? तो स्फूर्ति। प्रति इकाई विद्युत क्षेत्र पर अपवाह वेग के परिणाम के रूप में किसे परिभाषित किया जाता है? तो विद्युत प्रभाव, विद्युत प्रवाह घनत्व को। संवेग में नियत परिवर्तन के लिए थोड़े समय के लिए कार्यरत एक भारी बल क्या कहलाता है? तो ये आवेग, आवेगी बल कहलाता है। अहमदिया आंदोलन का प्रारंभ किसने किया था? तो मिर्जा गुलाम अहमद ने किया था। आर्थिक गतिविधियां जिसमें प्राकृतिक संशोधनों जैसे कृषि, वानिकी, मत्स्यिकी आदि का उपयोग प्रत्यक्ष रूप से किया जाता है वो क्या कहलाती है? तो प्राथमिक क्षेत्र कहलाता है। अक्साई चीन किस राज्य में स्थित है? तो जम्मू और कश्मीर में स्थित है। भारत के किस क्षेत्र में सोने की खुदाई हुआ करती थी? तो कोलार में।
वह संगठन जिसमें दो कण संगठन के बाद एक साथ संचालित होते हैं वो क्या कहलाते हैं? तो पूर्णतः इन इलास्टिक संगठन कहलाते हैं। समाचार पत्र इंडियन ओपिनियन के संस्थापक कौन थे? तो महात्मा गांधी जी थे। वेल्थ ऑफ नेशंस पुस्तक के लेखक कौन है? तो एडम स्मिथ। कौन सी समिति अर्थ न्यायिक प्रकृति की होती है? तो विशेषाधिकार समिति। एफ वन दौड़ से संबंधित व्यक्तित्व सेबेस्टियन वेटल किस देश से हैं? तो जर्मनी से। किस समिति ने लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण की नीति की अनुशंसा की थी? तो बलवंत राय मेहता समिति ने। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, कौन सा ग्रह बौना ग्रह है? तो प्लूटो। किस धर्म में निर्वाण प्राप्ति के लिए चार आर्य सत्यों का उल्लेख मिलता है? तो बौद्ध धर्म में। धन विधेयक पर राज्यसभा द्वारा अधिकतम कितने दिनों के लिए रोक लगाई जा सकती है? तो चौदह दिनों के लिए। इंटेस्टिनल म्यूकोसल एपिथेलियम में कौन सी कोशिका म्यूकस को स्रावित करती है? तो गॉबलेट कोशिका। किसे औषधि का देवता कहा जाता है? तो धन्वंतरी जी को। प्रसिद्ध महाबोधि मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो बोध गया में। पुस्तक लीलावती के लेखक कौन है? तो भास्कराचार्य। अगला प्रश्न, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों में कौन सा वृक्ष पाया जाता है? तो चंदन। उस पृथक इकाई का नाम बताएँ जो प्रभाविता के नियम में लक्षणों का नियंत्रण करता है? तो फैक्टर्स। विश्व भर में एमएनसीज द्वारा किया गया निवेश क्या कहलाता है? तो विदेशी निवेश कहलाता है। संविधान में उल्लिखित बजट को क्या कहा जाता है? तो वार्षिक वित्तीय विवरण कहा जाता है। गंगा में राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक किन किन क्षेत्रों के बीच बहती है? तो इलाहाबाद और हल्दिया के बीच। पंजाब हरियाणा के मैदानी क्षेत्रों में खादर पट्टी को किस नाम से जाना जाता है? तो वेटलैंड के नाम से जाना जाता है। अमेरिका की खोज किसने की? तो क्रिस्टोफर कोलंबस ने की। किसी जीव को केंद्रीय अक्ष से एक समतल द्वारा विभाजित करने पर वह जीव दो समरूपों में, दो समरूप भागों में बढ़ जाता है, तो ये क्या कहलाता है? तो ये रेडियल सममिति कहलाता है। बसवन्ना के अनुयायी क्या कहलाते थे? तो वीर शैव कहलाते थे। ग्लूकोज की चक्रीय संरचना में एक ऑक्सीजन अणु तथा पांच कार्बन अणु के योग से बना चक्रीय ऑर्गेनिक पदार्थ कौन सा है? तो पायरेन है। किस देश ने प्रथम फुटबॉल विश्व कप का आयोजन किया था? तो ये उरुग्वे ने किया था। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा किस जल संधि से होकर गुजरती है? तो बेरिंग जल संधि से। शेक हैंड ग्रिप शब्द किस खेल से संबंधित है? तो ये टेबल टेनिस से संबंधित है। चुनाव की कौन सी व्यवस्था बहुमत व्यवस्था के नाम से जानी जाती है? तो वो सर्वाधिक मत प्राप्त व्यक्ति की विजय, फर्स्ट पास्ट द पोस्ट. भारतीय संविधान की प्रस्तावना में किस प्रकार का बंधुत्व सुनिश्चित किया गया है? तो व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता का। वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया था? तो दयानंद सरस्वती ने दिया था। नाइलॉन 66 के निर्माण में किस एसिड का प्रयोग किया जाता है? तो एडिपिक एसिड का प्रयोग किया जाता है। धन विधेयक का संशोधन किसके द्वारा किया जा सकता है? तो केवल लोकसभा के द्वारा किया जा सकता है। मानव विकास सूचकांक पहली बार कब प्रकाशित हुआ था? तो 1990 में प्रकाशित हुआ था। किस मुगल शासक ने मनसबदारी व्यवस्था लागू की थी? तो अकबर ने। किस महाद्वीप को ओशेनिया के नाम से जाना जाता है? तो ऑस्ट्रेलिया को ओशेनिया के नाम से जाना जाता है। इलेक्ट्रॉनिक शेल के साथ उच्चतम प्रिंसिपल क्वांटम संख्या के साथ जोड़े गए इलेक्ट्रॉन क्या कहलाते हैं? तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन कहलाते हैं। अर्थशास्त्र में टर्म ग्रोथ का अर्थ क्या है? तो आर्थिक वृद्धि है। पंचायत और निगम चुनावों का आयोजन किसके द्वारा किया जाता है? तो ये राज्य चुनाव आयोग के द्वारा किया जाता है। अगला प्रश्न देखिए, आपके 11 जनवरी 2019 की शिफ्ट नंबर टू में आरपीएफ सब इंस्पेक्टर में पूछा गया कि यहाँ पर किस उपकरण द्वारा उच्च चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करने के लिए उसमें सोलेनॉइड, परिनालिका और टेरॉइड के संयोजन का उपयोग किया जाता है? तो सिंक्रोट्रॉन के। यमुना नदी कौन से शहर में गंगा से मिलती है? तो इलाहाबाद में। बिग बैंग सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो ये किया था जॉर्ज लेमेंटेयर ने। अगला है यहाँ पर कट अथवा चोट के स्थान पर कुछ समय के बाद थक्का अथवा कॉगलम लाल भूरे रंग का मैल जैम हो जाता है तो वो जमा हो जाता है, तो वो किस तंतुओं का एक जाल होता है? तो वो फाइब्रिन्स तंतुओं का जाल होता है। प्रसिद्ध जामा मस्जिद का निर्माण किस शासक द्वारा कराया गया था? तो शाहजहां के द्वारा कराया गया था। बॉक्सिंग खेल का क्षेत्र क्या कहलाता है? तो रिंग कहलाता है। एक द्विबीजपत्री पत्ते की ऊपरी और निचली बाह्य त्वचा के बीच पाया जाने वाला उत्तक क्या कहलाता है? तो मेसोफिल कहलाता है। वर्तमान में लोकसभा में सदस्यों की संख्या कितनी है? तो यह है 545। धारा घनत्व का एसआई मात्रक क्या है? तो ए बाई एम स्क्वायर। हरित क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? तो एम एस स्वामीनाथन को। चेन्नई के समुद्री बंदरगाह की भीड़ को कम करने के लिए किस बंदरगाह का निर्माण किया गया है? तो एन्नोर का। एम ए चिदम्बरम स्टेडियम कहाँ पर है? तो यह है चेन्नई में। कौन सा शहर चालुक्यों की राजधानी थी? तो बादामी। बांग्लादेश का राष्ट्रगान आमार सोनार बांग्ला की रचना किसने की थी? तो ये की थी रविंद्रनाथ टैगोर जी ने। राष्ट्रीय योजनाओं के क्षेत्र में आधिकारिक प्रयोग निहित है रूस की बोल्शेविक क्रांति पर। लोकसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? तो पाँच वर्षों का। दिल्ली किस प्रकार का राज्य है? तो राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र और केंद्र शासित प्रदेश प्रकार का राज्य है। अभिकारकों के संकेंद्रण के संदर्भ में अभिक्रिया के दर का प्रकाशन क्या कहलाता है? तो दर संबंधी नियम कहलाता है। मवेशियों की किस नस्ल का उपयोग दो उद्देश्यों के लिए होता है? तो ओंगोल का। भारतीय फुटबॉल के इतिहास का स्वर्णिम युग किस काल को कहा जाता है? तो उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ बासठ ईस्वी के काल को। किस भारतीय राज्य में सूती वस्त्र मिलों की संख्या सबसे अधिक है? तो महाराष्ट्र में। प्रसिद्ध कढ़ाई की कला गोटा का संबंध किस राज्य से है? तो वो है राजस्थान से। अगला है कि दिल्ली के किस सुल्तान ने टका और जीतल सिक्कों को प्रचलित किया? तो इल्तुतमिश ने। प्रसिद्ध रचना तूतीनामा किसके शासनकाल में रची गई थी? तो अकबर के। किसी वस्तु की गति गतिज ऊर्जा में परिवर्तन वस्तु पर किए गए कुल बल के बराबर होता है, तो यह कथन किससे संबंधित है? कार्य ऊर्जा प्रमेय से। भारतीय संसद के दोनों सदनों में से स्पीकर द्वारा किस सदन की अध्यक्षता की जाती है? तो लोकसभा की। शारदीय विषुव किस तिथि को होती है? तो ये होती है 22 और 23 सितंबर को। हिंदुस्तानी संगीत की शैली ख्याल का अर्थ क्या होता है? तो ये होता है कल्पना। संसद के किस सदन के सदस्यों की आयु 25 वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए? तो ये लोकसभा के। अगला यहाँ पर देखिएगा प्रश्न जो कि आपसे पूछा गया है कि न्यूनतम समर्थन मूल्य किससे संबंधित है? तो कृषि उत्पादन से। किसकी स्मृति को यादगार बनाए रखने के लिए आधुनिक ओलंपिक में मैराथन दौड़ की शुरुआत की गई थी? तो ये फेडिपिडीज की। राज्यसभा सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी होती है? तो ये ढाई सौ होती है। मानव विकास सूचकांक एचडीआई में स्वास्थ्य घटक क्या मापा जाता है? तो जन्म के समय जीवन प्रत्याशा को। नाभिकीय रिएक्टरों में कौन सा जल के पूर्ण विद्युत अपघटन से निर्मित होता है और एक नियंत्रक के रूप में प्रयुक्त होता है? तो भारी जल। कौन से रंग की अशुद्धियों को अवशोषित कर घोल को रंगहीन कर देता है? तो कौन सा रंग है वो? Animal charcoal. राजा रवि वर्मा का संबंध किस राज्य से है? तो केरल से। पृथ्वी की सबसे गहरी परत क्या कहलाती है? तो भूपर्पटी कहलाती है। पौधों में अंडाशय के भीतर अंडाणुओं की व्यवस्था को क्या कहा जाता है? तो अपरान्यास कहा जाता है। डब्ल्यूटीओ के अनुसार वस्तु एवं सेवाओं, पूंजी एवं श्रम शक्ति का देश की सीमाओं के पार अप्रबंधित आवाजाही के द्वारा पूरे विश्व में अर्थव्यवस्था की गति क्या कहलाती है? तो वैश्वीकरण कहलाती है। भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों को किस संशोधन अधिनियम के द्वारा जोड़ा गया? तो बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। भारत में कच्चे सिल्क का सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? तो कर्नाटक है। तुगलकाबाद शहर की स्थापना किसने की थी? तो ये की थी गयासुद्दीन तुगलक ने। तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस को योजना की उद्घोषणा किस गवर्नर जनरल ने की थी? तो लॉर्ड माउंटबेटन ने की थी। अब यहाँ पर ग्यारह जनवरी की शिफ्ट नंबर तीन में पूछे गए क्वेश्चन, तो यहाँ देखिएगा कि किसने प्रसिद्ध महाकाव्य किरातार्जुनियम लिखा था? तो ये लिखा था भारवी ने। अगला यहाँ पर सोमदेव देव देववर्मन का जो संबंध है वो किस खेल से है? तो वो टेनिस से है। लोहे और इस्पात के कारखाने किस क्षेत्र में सर्वाधिक हैं? तो छोटा नागपुर के पठार में। संक्रमित कोशिकाओं और गैर संक्रमित कोशिकाओं की रक्षा के लिए संक्रमित कोशिकाएं कौन सी प्रोटीन स्रावित करती हैं? तो इंटरफेरॉन। राज्यसभा के सदस्यों के निर्वाचन का प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया है? तो ये दक्षिण अफ्रीकी संविधान से लिया गया है। गंगा एक्शन प्लान की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? तो उन्नीस सौ छियासी में की गई थी। मद्रास राज्य का नाम बदलकर तमिलनाडु किस वर्ष किया गया था? मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि कब यहाँ पर तमिलनाडु राज्य रखा गया था? तो ये रखा गया था 1969 में। खिलजी वंश का संस्थापक कौन था? तो खिलजी वंश के जो संस्थापक थे वो जलालुद्दीन खिलजी। पराग कणों की बाह्य परत एक्सिन किसकी बनी होती है जो एक अत्यधिक प्रतिरोधी कार्बनिक पदार्थ है? तो ये है स्पोरोपोलिन, स्पोरोपोलेनिन होती है। किस सरकारी आयोग की रिपोर्ट के आधार पर भाषाई आधार पर आंध्र प्रदेश के निर्माण के पश्चात अन्य क्षेत्रों में भी इस आधार पर विभाजन की मांग बढ़ गई है? तो फजल अली आयोग। चिपको आंदोलन किसके विरुद्ध था? तो वनों की कटाई के विरुद्ध था। कुतुबुद्दीन ऐबक की मौत कौन सा खेल खेलते समय हुई? तो चौगान खेलते समय कुतुबुद्दीन ऐबक की मौत हो गई थी। सबसे गहरा भूबद्ध और सबसे व्यस्त बंदरगाह कौन सा है? तो विशाखापट्टनम का जो बंदरगाह है वो सबसे व्यस्त बंदरगाह यहाँ पर है। दिल्ली के किस सुल्तान को उसके शासन के दौरान साहसिक फैसले लेने के लिए जाना जाता है? तो मोहम्मद बिन तुगलक को। भारत में जीडीपी का निर्धारण किसके द्वारा किया जाता है? तो केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय के द्वारा। मंदिरों के स्थापत्य में गोपुरम का क्या अर्थ है? तो प्रवेश द्वार। अगला प्रश्न यहाँ पर देखिएगा जो कि आपसे पूछा गया है कि सामान्य कानूनी अधिकारों के लिए आदेश जारी करने की शक्ति किस न्यायालय के पास होती है? तो ये उच्च न्यायालय के पास होती है। कौन सा रेगिस्तान दक्षिणी अमेरिका में स्थित है? तो पेंटागोनियन मरुस्थल। लंबी दूरियों के मापन के लिए किस मापन विधि का उपयोग किया जाता है? तो समानांतर विधि का। 2002 ईस्वी में किस संविधान संशोधन द्वारा शिक्षा को मूल अधिकारों में शामिल किया गया? तो छियासीवें संविधान संशोधन के द्वारा। विजयालय जो चोल वंश का संस्थापक था वो पहले सामंत था, तो ये पल्लवों का। मृदा संरक्षण की किस विधि के द्वारा रेत के टीलों के निर्माण और रेगिस्तानों के स्थिरीकरण में योगदान मिलता है? तो छायादार कृषि। स्वतंत्र भारत का पहला गवर्नर जनरल कौन था? तो लॉर्ड माउंटबेटन। एक जनवरी 2015 को किस सरकारी निकाय का नाम बदलकर नीति आयोग कर दिया गया? तो योजना आयोग का। किन्हीं दो माध्यमों में एक माध्यम का आपतित कोण दूसरे माध्यम के अपवर्तित कोण के 90 डिग्री होने पर वह क्या कहलाएगा? तो वह क्रांतिक कोण कहलाएगा। मर्रे डर्लिंग नदी बेसिन किस देश में है? तो ये ऑस्ट्रेलिया में है। संयुग्मित डिकेटोन बेंजेक्यूनोन के निर्माण के लिए फिनॉल किस अम्ल के साथ ऑक्सीकृत होता है? तो क्रोमिक अम्ल के साथ। यूरोप का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है? तो रोट, रोटरडैम का बंदरगाह। मिथिला चित्रकला के लिए कौन सा एक क्षेत्र प्रसिद्ध है? तो बिहार। मध्यकालीन भारत में दीवाने अर्ज किसे कहा जाता है? तो सैन्य विभाग को। भारतीय खेलों का मक्का के रूप में किस संस्थान को जाना जाता है? तो Netaji Subhash National Institute of Sports Patiala को। बाल्क लाइन शब्द का संबंध किस खेल से है? तो कबड्डी से है। पुरुष बास्केटबॉल को पहली बार ओलंपिक में कब शामिल किया गया? तो 1936 में। सिपाही विद्रोह किस वर्ष हुआ? तो अठारह सौ सत्तावन में। मताधिकार की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष किस संशोधन अधिनियम के द्वारा की गई? तो इकसठवें संविधान संशोधन के द्वारा। अल्पसंख्यकों को किस अनुच्छेद के अंतर्गत शिक्षण संस्थान खोलने और उनके प्रशासन को संभालने का अधिकार प्राप्त है? तो अनुच्छेद नंबर 30 के द्वारा। भारत का आधिकारिक आवास मूल्य सूचकांक एचपीआई किसके द्वारा निर्धारित किया जाता है? तो राष्ट्रीय आवास बैंक के द्वारा। चंद्रगुप्त मौर्य किसकी मदद से नंद को पराजित करने में सफल हुए? तो चाणक्य की मदद से। विभव स्थिरक यानी कि स्टेबलाइजर के रूप में किसे डायोड का उपयोग व्यापक रूप से किया जाता है? तो ये है जेनर डायोड का। वेनेजुएला के घास के मैदान को और किस रूप में जाना जाता है? तो लोनास के रूप में जाना जाता है। अनियमित प्रतिरोध के मापन के लिए किस परिपथ का उपयोग किया जाता है? तो ये किया जाता है व्हीट स्टोन ब्रिज का। कौन सा अंग आयनों को नियंत्रित कर रक्त प्लाज्मा को अत्यधिक अम्लीय अथवा क्षारीय होने से बचाता है? तो वृक्क जो किडनियां हैं वो इससे बचाती हैं। किस तत्व में धात्विक और अधात्विक दोनों विशेषताएं पा-, पाई जाती हैं? तो मेटलॉइड में। तो आज हम इस पार्ट नंबर वन को यहीं तक ही समाप्त करते हैं और पार्ट नंबर टू ज़रूर देखिएगा अगर आप RPF CONSTABLE और एसआई की यहाँ पर प्रिपरेशन कर रहे हैं, क्योंकि पार्ट नंबर टू में हम इसके आगे के क्वेश्चंस लेंगे। अभी काफ़ी बड़ा ये वीडियो होने वाला है क्योंकि हम चाहते नहीं कि एक ही पार्ट में इस सारे वीडियो को बना दें, तो इसलिए हम अलग-अलग पार्ट में जोड़कर आपको जो है पूरा वीडियो प्रोवाइड करेंगे और इसके साथ ही हम कांस्टेबल के और सारे पेपर आपको इसमें कराएंगे। तो यहाँ पर देखिए आपको अभी कराने हैं, अभी तो कांस्टेबल भी बचा हुआ है, तो यहाँ देखिए कांस्टेबल के पेपर भी आपको इसके अंदर मिल जाएंगे। आप चाहें तो PDF ले सकते हैं और चाहें तो आप वीडियो पर लगातार बने रहिए। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।